हेलो फ्रिंट्स आइवलकम यूल तो माई यूटिप चैनल इसमा इंवेस्ट्मेंट ऑप्ट सरक्ट के शेयर ने पिछले कुछ महीने में निचले लेवल से बहुत जबर्दस तेजी दिखाई है स्टॉक एक डिट रुपे से लेके ऊपर 20 रुपे के असपास तक गया वहां से स्टॉक में वन वे लोवर सरक्ट लग रहा है और काफ़ सारे इस इंवेस्टोस हैं जिन्हों ने इस तॉक उपर के रेट पे लिया हुआ है कमपनी के किश ह्वो के रिजल्ट भी आये हैं आज के सी वीडियो में हमगे रिव्यू कि बात करेंगे कि क्या करेंट लेबल पर स्टॉक में कोई बनता है नहीं लगातार जो स्टॉक में लवर लग रहा है उसके पीछे क्या कारण है इस सब के बारे में आज कम्पलीट एनलेसिसम स्टॉक का करने वाले हैं शुट कमपनी के बिजनस के बारे में पहले बात कर लेते हैं कंपनी एक इंडियन ब्रेस ग्लोबल मेडिकल डिवाइस और टेकनलोजी कमपनी है कमपनी मेडिकल इक्यूपमेंटे बनाती है यहीई रीजन है किसके स्टॉक में यह चबरदस तेजी न कौरोना पैंडमिक के बाद देखने को मिली है जब मैडिकल equipment की demand अचानक से बहुत ज़्यादा बढ़ गई company के शेयर ने एक रुपे साथ पैसे के आसपास से नौन स्टॉप 19.60 पैसे का तक्का रन दिया है इस anticipation में की company का revenue होने वाले time में बहुत बढ़ सकता है काफी बड़े orders इनको मिल रहे हैं क्योंकि medical equipment की जो demand है वो corona pandemic की वज़े से एक बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी 19.60 पैसे का जो है हाई बनाने के बाद में stock में लगातार lower circuit लग रहा है और stock जो है correct होते होते 12 रूपे आ गया है जिन्होंने ऊपर के rate पे लिया है अब उन्हें क्या करना चाहिए और जिन्होंने नीचे के rate पे लिया है उन्हें अब क्या करना चाहिए stock के चाल कैसे रह सकती आने वाले टाइम इस बारे में वीडियो में आगे हम बात करने वाले कंपनी के पहले जो रिजल्ट के बारे में बात कर लेते है 35 करोड के आसपास की सेल आई है जिस पर 116 करोड का कंपनी ने loss दिखाया है अला कि उसमें 98 करोड का ने अचेक्ट करोड का एक्सेपशनल लॉस को हुआ है पूरी नेटवर्थ कंपनी की एरोड हो चुकी है हजार करोड से उपर के डेट है 377 करोड की निगेटिव नेट वर्थ है क्योंकि पूरी नेट वर्थ जो है इस फिनाशल येर में इरोड हो चुकी इतना वड़ा लॉस लेने के बाद में 12 रूपे जो इसका आज का सी एमपी है वहाँ पर जो कंपनी की मार्केट कैपिटल है वह साड़े 300 क्रोड के आस पास बैठती है अब बात करते हैं आने वाले टाइम में क्या स्टाटेजी होनी चाहिए पहले उनकी बात करते हैं जिन्होंने ये स्टॉक नीचे के लेवल पे लिया पर आपने इस टॉक नीचे के लेवल पर आप बेच नहीं पाए हैं तो आपक डिवाइसे की वज़े से कॉरोना की वज़े से वह अलमोस्ट कम्प्लीट हो चुका है और इस टॉक में ऐसा कुछ भी नहीं बचा है जिसकी वज़े से स्टॉक में दुबारा कोई बड़ा अपमूव बने यह स्टॉक इस बात के पूरे चांसे से कि सिंगल डिजिट में इनने ने नीचे के रेट पे लिया उनों उनको भी इस स्टॉक से निकलने की एडवाइस है क्वाटर वन के जो रिजल्ट आएंगे वहां पर जो कॉरोना की वज़े से सेल्स बढ़ी है उसका कुछ एंपक्ट देखने को मिल सकता है पर उसके बावजूद भी कंपनी की बा यूफोरिया बना था कोईड नाइंट पैंडमी के बाद से यहां पर सारी हेल्थ के डिवाइस बनाने वाली कंपनी फार्मसेटिकल कंपनी में बहुत अच्छा रनाया था जिसकी वज़े से छोटा टिकेट साइस की होने की वज़े से बहुत ज़दा चल गया था फिलाल इ लिए तो भी आप बेच करने रेंज में आपको रहे ता हूं नीचे के लेवल पर जो रेंज बनती है वह पांच शात रुपे के आसपास के बनती है और जो करन इसका रेट है दस ग्यारा रुपे के आसपास यहां से नीचे जाता है यह काफी बड़ा डिस्टेंस लेवल होग स्टॉक इस से ऊपर जाएगा इसके चांसिस बहुत ज्यादा कम है अभी तो चांसिस यह भी है कि और अगले साथ आट सेशन इसमें लगता लोग सब्सक्राइब कंटीनियो रहे है फिर्ट फर्दर आपकी कोई भी कोई शेयर को लेकर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकत वीडियो आपको पसंद आईए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए थेंक यूँ